Hello friends, Sumi fashion focus channel में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि नेट के कपड़े से फुग्गा वाला स्लीव्स कैसे cutting करें और stitching करें। तो इसके लिए ये देखिए मैंने डबल फोल्ड करके कपड़े को लिया है और सबसे पहले मैंने सात इंच पे निशान लगाया जो कि फुग्गे के लिए होगा। आप पाँच पे भी लगा सकते हैं, नौ पे भी लगा सकते हैं। आप जितने ज़्यादा स्पेस लेंगे उतना ज़्यादा फुग्गा बनेगा। तो मीडियम साइज़ का सात ही होता है। और हमारे स्लीव्स की जो लंबाई है उसमें एक इंच बढ़ा करके हमने यहाँ पर एक निशान लगा लिया है। साढ़े दस इंच की हमारी लंबाई है स्लीव्स की, तो हमने एक इंच बढ़ा के साढ़े ग्यारह ले लिया। और अब साढ़े ग्यारह और सात मिला के साढ़े अठारह, तो दूसरे साइड भी हमने ये साढ़े अठारह ले लिया। और अब इन निशान को मिला लेते हैं। और इसमें ध्यान रहे कि ये हमारा इसमें फ्लावर बना हुआ है कपड़े में, तो फ्लावर को भी ध्यान में रखना है कि फ्लावर जो है वो हमारा ऊपर की साइड जा रहा है, तो दोनों साइड, दोनों स्लीव्स पे ऊपर ही साइड जाए। तो ये हमारा निशान हो गया, ये साढ़े ग्यारह हो गया स्लीव्स का निशान। तो यहाँ भी हम साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगा देते हैं। और अब इन, इस निशान को इस तरह से मिला लेते हैं। और नीचे वाले पार्ट को जैसे हम स्लीव्स cutting करते हैं वैसे ही निशान लगाना है। यहाँ से तीन इंच हम डाउन जाएंगे और नीचे जो है वो हमें स्लीव्स की गोलाई उसको भी ले लेना है। स्लीव्स की गोलाई ग्यारह इंच है तो उसका हाफ करेंगे तो साढ़े पाँच, तो साढ़े पाँच पे हमने एक निशान लगाया। दूसरा निशान हम डेढ़ इंच पर लगा दिए जो कि सिलाई के लिए रहेगा, मार्जिन रहेगा। अब इन दोनों निशान को जो हमने तीन इंच डाउन किया था वहाँ पर हमने इस तरह से निशान लगा दिया। और अब हमें जो है ऊपर तक, जहाँ से हमने डाउन किया है वहाँ से हमें ऊपर तक ले जाना है इस तरह से। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। ये हमने एक स्लीव्स को काटा है और दूसरा स्लीव्स जो है वो जो हमारा इसमें फ्लावर बने हुए हैं उस हिसाब से हमें काटना है, तो यहाँ पर सेट नहीं होगा, तो हमें बीच से लेना पड़ेगा जो कि हमारा फ्लावर भी बराबर हो। अगर ऊपर की साइड फ्लावर जा रहा है तो दोनों स्लीव्स के फ्लावर ऊपर साइड जाना चाहिए और स्पेस जितना ऊपर से या नीचे से फ्लावर का है तो उतना ही दोनों में आना चाहिए, नहीं तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो इस तरह से हम फ्लावर को फ्लावर से मिला के और कपड़े के ऊपर रख करके सेट कर लेंगे पहले जो हमने स्लीव्स काट के रखा है।
तो ये दोनों इस तरह से हम स्लीव्स को काट लेंगे। और फ्लावर भी जो है वो ध्यान रहना चाहिए कि अगर फ्लावर हमारा उल्टा साइड है तो दोनों उल्टा उल्टा मिल जाना चाहिए, नहीं तो फिर कभी गड़बड़ हो जाती है कि एक कपड़े को हमने उल्टा रखा और एक कपड़े को सीधा रखा, तो इस तरह में फिर परेशानी हो जाती है, फिर उल्टा cutting हो जाती है। इसके लिए जब भी रखें तो कपड़े को जो है दोनों को एक साइड में ज़रूर रखें, तो वो कभी गलत नहीं आपका कटेगा। तो ये हमने दोनों साइड को एक साथ मिला के और इस तरह से हम दोनों स्लीव्स की cutting कर लेते हैं। ये अब हमारी दोनों स्लीव्स की cutting हो गई है। अब हमें इस तरह से लेना है। यहाँ साढ़े ग्यारह इंच हमने लिया था, जो कि हमारी स्लीव्स की लंबाई प्लस उसमें सिलाई ऐड है। और यहाँ से हमने नौ इंच लिया है, जो कि हमने अड़तीस इंच सीना वाली ब्लाउज के हिसाब से लिया है। और यहाँ पर तीन इंच हमने डाउन किया था। अब हम यहाँ पर एक इंच पे एक निशान लगा लेंगे और इसे इस तरह से मिला लेंगे। और अब हम यहाँ से जहाँ पर हमने एक इंच का निशान लगाया था वहाँ से हम ऊपर तक माप लेंगे और इसके मिडिल पॉइंट में एक निशान लगा लेंगे। ये हमारा नौ आया तो हम साढ़े चार इंच पर एक निशान लगा लेते हैं। ये हमने साढ़े चार इंच पर एक निशान लगा लिया। अब इस निशान को ऊपर से हम इस तरह से मिला लेते हैं। ये हमने इस निशान को इस तरह से मिला लिया और यहाँ पर हमने साढ़े पाँच लिया था और डेढ़ इंच सिलाई के लिए। अब ये हम निशान को मिला लेते हैं, ये सिलाई का निशान होगा। और अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। फाइनली ये हमारा फुग्गा ब्लाउज की आस्तीन का cutting है। इस तरह से यहाँ से पफ बनेगा। अब इस तरह से इसकी cutting हो गई है और हमारे दोनों स्लीव्स के फ्लावर भी बराबर जगह पे आ गए हैं। अब मैं इसे ज्वाइंट कैसे कर रही हूँ वो आपको मैं बताऊंगी कि जहाँ से हमारा शोल्डर का ज्वाइंट है वहाँ पर हम मिडिल पॉइंट को रखेंगे आस्तीन के, और यहाँ से हम चुन्नट डालते जाएंगे। छोटी छोटी प्लेट्स लेने हैं, बड़े प्लेट्स नहीं लेने हैं।
हम प्लेट्स को लेते जाएँगे और नीचे भी मिलाते जाएँगे ताकि हमारा नीचे भी बराबर रहे, इस तरह से मिला लेंगे और जो भी बचे हुए कपड़े हैं उसके हम प्लेट्स डाल देंगे। तो ये हमारे एक साइड के प्लेट्स कंप्लीट हो गए हैं। अब इसे पलट करके और इस तरह से हम रख देंगे दूसरी साइड को और यहाँ से हम सिलाई करना शुरू करेंगे। बगल से हमें सिलाई लेना है और यहाँ से सिलाई लेते जाएँगे। और हमने दूसरे साइड प्लेट्स दिए हैं तो उसकी माप ले लेंगे कि अगर हमने दो इंच तक प्लेट डाला है तो दो इंच हम इस तरह से डबल करके माप लेंगे और एक निशान लगा लेंगे कि दूसरे साइड भी हमें वहीं तक प्लेट्स लगाने हैं। तो जहाँ तक हमने निशान लगाया वहाँ तक सीधा सिलाई ले लेती हूँ और जहाँ से हमने निशान लगाए हैं वहाँ से प्लेट लेना शुरू कर दूँगी। तो इस तरह से दोनों साइड में, आगे और पीछे दोनों साइड में बराबर बराबर प्लेट्स आ जाएँगे। इसी तरह से हम दूसरा स्लीव्स भी लगा लेंगे। और स्लीव्स के नीचे जो हमने मार्जिन छोड़ा था उसको हम इस तरह से स्टिच कर लेते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो ये अब हमारा पफ स्लीव्स कंप्लीट हो गया है। इसी तरह से हमने दोनों स्लीव्स को ब्लाउज़ में अटैच कर लिया है।